हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सीरियल tujhse hai raabta में मात्र 16 साल की उम्र में अपनी एक्टिंग से सबके दिलों में छा जाने वाली एक्ट्रेस reem shaikh के बारे में, जिन्हें लोग रीम से ज़्यादा कल्याणी नाम से जानते हैं। मात्र 16 साल की उम्र में reem shaikh ने टीवी इंडस्ट्री में अपना एक बड़ा नाम बना लिया था और फिलहाल वो उनके सीरियल ishq mein ghayal के लिए जानी जाती हैं। तो आज की वीडियो में हम जानेंगे reem shaikh की सक्सेस स्टोरी के साथ इनके बारे में बहुत ही सारी इंटरेस्टिंग बातें। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। reem shaikh का जन्म 8 सितंबर 2002 को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ था। इनकी फैमिली में ये और इनके मम्मी पापा हैं। रीम अपने पेरेंट्स की इकलौती बेटी हैं। रीम के पिता का नाम समीर शेख और इनकी माँ का नाम शीतल शेख है। रीम ने अपनी स्कूली पढ़ाई ज्ञान केंद्र स्कूल लोखंडवाला मुंबई से की है। ये शुरू से ही पढ़ाई में काफ़ी अच्छी रही हैं, सारे सब्जेक्ट में अच्छी थी, लेकिन मैथ में ये हमेशा से वीक थी। इनके मम्मी पापा ने इन्हें बहुत ही लाड़ प्यार से रखा और इसलिए ये बचपन में काफ़ी ज़्यादा जिद्दी थी। रीम अपने पेरेंट्स की लाडली बेटी होने के साथ साथ एक जिम्मेदार बेटी भी हैं। रीम के फर्स्ट टीचर उनके पापा थे, जो हमेशा रीम को इंग्लिश में बात करने के लिए बोलते थे, लेकिन रीम को इंग्लिश बोलने का ज़्यादा शौक नहीं है। दोस्तों, रीम जब छोटी थी तो टीवी में गाना चलाकर अपनी मम्मी का दुपट्टा ओढ़कर डांस किया करती थी और तभी से इनके पेरेंट्स ने डिसाइड कर लिया कि रीम को एक्ट्रेस बनाएंगे। इसके बाद रीम के पापा ने इन्हें ऑडिशन पर ले जाना शुरू कर दिया। रीम जहां भी ऑडिशन देने जाती वहां उन्हें रिजेक्ट कर दिया जाता था। रीम ने काफ़ी सारे ऑडिशंस दिए और हर जगह रिजेक्शन ही फेस करने पड़े। फिर साल 2010 में मात्र 8 साल की उम्र में अमेजन टीवी के सीरियल नीर भरे नैना देवी में रीम को देवी का रोल प्ले करने का मौका मिला। जब रीम ने ये टीवी शो स्टार्ट किया तब इनके पास गाड़ी नहीं थी। दिसंबर की ठंड में सुबह 5 बजे अपने पापा के साथ स्कूटी पर ट्रैवल करके वो शूट पर जाती थी। रीम कहती हैं कि वो पल इनके लिए बहुत ही यादगार हैं और उन पलों को ये कभी नहीं भुला सकती। इस शो में इनकी एक्टिंग को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया गया और उससे रीम को एक अच्छी पहचान भी मिली। इसके बाद रीम को कई रोल मिले। इन्होंने मियाँ जी और साहेब, खेलती है ज़िंदगी, आंख मिचौली, संकट मोचन महाबली, ये वादा रहा, बेस्ट ऑफ लक निक्की, ये रिश्ता क्या कहलाता है, चक्रवर्ती अशोका सम्राट जैसे टीवी शोज़ में एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया। इन सीरियल्स को करने के बाद रीम को 2 साल तक कोई काम नहीं मिला। उन 2 सालों में रीम ने 10 से भी ज़्यादा ऑडिशंस दिए, लेकिन इन्हें हर जगह रिजेक्ट कर दिया गया। तब रीम को लगने लगा कि वो अपना करियर एक्टिंग में नहीं बना पाएंगी और इसीलिए उन्होंने डिसाइड किया कि वो एक्टिंग छोड़ देंगी। लेकिन इनके पापा ने इनसे बोला कि तुम इतनी आसानी से हार नहीं मान सकती। तब रीम को समझ आया कि अभी और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। इसके बाद रीम tujhse hai raabta serial के लिए ऑडिशन देने चली गईं। इस टीवी शो के लिए रीम ने 3 बार से भी ज़्यादा ऑडिशन दिए। इसके बाद रीम को इस सीरियल के लीड रोल के लिए सेलेक्ट कर लिया गया। ये टीवी शो 2018 में जी टीवी पर आया। तब रीम सिर्फ 16 साल की थी।
शहबाज और रीम इस टीवी शो में साथ काम कर रहे थे, इसीलिए वो साथ में काफ़ी अच्छा बॉन्ड शेयर करते थे। इसीलिए कुछ ऐसे रूमर्स आने लगे कि रीम और शहबाज एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। ये दोनों शूट के दौरान अक्सर सोशल मीडिया पर एक दूसरे के साथ फोटोज पोस्ट किया करते थे, लेकिन ये बात पूरी तरह से गलत थी कि वो दोनों रिलेशनशिप में हैं, क्योंकि रीम और शहबाज एक दूसरे को अच्छा दोस्त मानते थे और इस बात का इन्होंने खुलासा भी किया। साल 2020 में रीम को मूवी में काम करने का मौका मिला, जिसका नाम था गुलमकई, जिसमें मलाला यूसुफजई की स्टोरी को दिखाया गया। साल 2022 में रीम ने सीरियल फना और इश्क में मर जावां में लीड रोल प्ले किया और इस सीरियल से रीम को ऑडियंस का बहुत ही ज़्यादा प्यार मिला। रीम कई म्यूजिक वीडियो में भी काम कर चुकी हैं और कई छोटे मोटे रोल भी प्ले कर चुकी हैं। दोस्तों, फरवरी 2023 में रीम का एक और टीवी शो आया, जिसमें इनके साथ को एक्टर करण कुंद्रा और गश्मीर महाजनी नजर आ रहे हैं और इसमें भी इनको लोगों का खूब प्यार मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं reem shaikh से जुड़ी कुछ और इंटरेस्टिंग बातें। रीम बिग बॉस 16 में एज अ गेस्ट नज़र आ चुकी हैं। रीम का फेवरेट कलर वाइट है और इसीलिए ये वाइट कलर की ड्रेसेस में ज़्यादा नज़र आती हैं। रीम जब छः साल की थी तब उनका पहला फ़ोटोशूट हुआ था, वहाँ उनको फर्स्ट सैलरी तीन सौ रुपये मिली थी। रीम अपने पेरेंट्स को अपना दोस्त मानती हैं और उनसे अपने सारे सीक्रेट शेयर करती हैं। अब बात कर लेते हैं इनकी हॉबीज़ के बारे में। रीम को डांस और एक्टिंग का शौक़ तो है ही, साथ ही सुबह जल्दी उठना, वॉक करना और जिम करना भी इन्हें बहुत पसंद है। इसके अलावा ये फूड लवर और पेट लवर भी हैं। जानवरों से इन्हें काफ़ी लगाव है। बात करें इनके रिलेशनशिप स्टेटस की तो रीम फिलहाल अभी सिंगल हैं और अभी अपने करियर पर फोकस कर रही हैं। तो दोस्तों, ये थी life story actress Reem Shaikh की। उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लें, जिससे इस चैनल पर आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो एंड तक देखा है तो वीडियो में अपना रिस्पॉन्स ज़रूर दें। अगर कोई शिकायत या सजेशन हो तो कमेंट में ज़रूर लिखें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.